UPTET 2021 के रिजल्ट की घोषणा भले ही कर दी गई है, लेकिन लाखों अभ्यर्थियों के रिजल्ट के मान्य होने पर संशय बरकरार है। मैं बात कर रहा हूँ N I S D और बीएड अभ्यर्थियों के प्राथमिक स्तर की शिक्षक पात्रता परीक्षा में रिजल्ट के मान्यता को लेकर के। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, दोनों अभ्यर्थियों के रिजल्ट पर कोर्ट केस का जिक्र किया गया था और माननीय कोर्ट के फैसले के अधीन इनके रिजल्ट को रखा गया है। यानी कि अगर माननीय कोर्ट इनके विपक्ष में फैसला देता है तो इनका रिजल्ट अमान्य घोषित कर दिया जाएगा। जहां एक तरफ बीएड अभ्यर्थियों के एलिजिबिलिटी मैटर में प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार खुद हस्तक्षेप करके माननीय सुप्रीम कोर्ट तक लड़ाई लड़ रही है ताकि बीएड अभ्यर्थियों के प्राथमिक स्तर की शिक्षक पात्रता परीक्षा में टेट के सर्टिफिकेट को मान्य किया जा सके। वहीं राज्य सरकार N I S D अभ्यर्थियों के खिलाफ में माननीय कोर्ट में अपील कर रही है ताकि इन अभ्यर्थियों के रिजल्ट को अमान्य घोषित कर दिया जाए। हालांकि N I S D के संदर्भ में पहले ही माननीय पटना हाईकोर्ट के द्वारा इनके फेवर में फैसला दिया गया था। राज्य सरकार और केंद्र सरकार किसे शिक्षक पात्रता परीक्षा में मान्य करना है, माननीय कोर्ट के विपक्ष में या फिर उनके फेवर में अपने अनुसार याचिकाएं दायर कर रही हैं। जैसा कि आपने देखा कि बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक से हटाने के लिए माननीय जोधपुर हाईकोर्ट ने फैसला दिया था, तो उनके विरोध में माननीय सुप्रीम कोर्ट में केंद्र सरकार गई हुई है बीएड अभ्यर्थियों के प्राथमिक शिक्षक भर्ती में पात्र माने जाने के लिए। वहीं माननीय पटना हाईकोर्ट ने एनआईओएस से डीएलएड अभ्यर्थियों को पात्र मान लिया था प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में, तो इसके खिलाफ प्रदेश की राज्य सरकार माननीय कोर्ट का दरवाजा खटखटा रही है ताकि इन अभ्यर्थियों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती में पात्र ना माना जाए। स्क्रीन पर आप इसके संबंध में आर्टिकल देख पा रहे होंगे। एनआईओएस से डीएलएड अभ्यर्थियों की संख्या उत्तर प्रदेश में लगभग डेढ़ लाख के आसपास है, जिसमें से बीस हज़ार UPTET 2021 की परीक्षा में सफलता प्राप्त किए हुए हैं। उनके रिजल्ट पर ही ये पूरा संशय बरकरार है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, कोर्ट के आदेश पर परीक्षा में शामिल हुए थे अभ्यर्थी, अब डबल बेंच में याचिका करने जा रही है प्रदेश सरकार। इन अभ्यर्थियों के परिणाम में कोर्ट केस लिख करके आ रहा है। राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान यानी एनआईओएस से डीएलएड करने वाले बीस हज़ार अभ्यर्थियों का उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2021 का परिणाम फंस गया है। हाईकोर्ट की एकल पीठ के आदेश पर परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय ने इन अभ्यर्थियों को टीईटी में शामिल तो कर लिया था, लेकिन परिणाम घोषित की बजाय अब विभाग एकल पीठ के आदेश के खिलाफ माननीय डबल बेंच में अपील करने जा रहा है। इस संबंध में परीक्षा नियामक ने तैयारियां शुरू कर दी हैं और शासन से अनुमति मांगी है। टीईटी में शामिल अभ्यर्थियों के परिणाम में कोर्ट केस लिख करके आ रहा है। टीईटी और शिक्षक भर्ती में किया था मान्य। पटना हाईकोर्ट के जनवरी 2020 में फैसले के बाद से राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद यानी एनसीटीई ने यह कोर्स करने वाले अभ्यर्थियों को टीईटी और शिक्षक भर्ती में मान्य किया था। केंद्र सरकार ने निजी विद्यालयों में पढ़ा रहे अप्रशिक्षित शिक्षकों को प्रशिक्षण देने के लिए एनआईओएस की ओर से डीएलएड प्रशिक्षण की व्यवस्था की थी। यूपी में तकरीबन डेढ़ लाख अभ्यर्थियों ने एनआईओएस से 18 माह का डीएलएड कोर्स किया है।
तो पूरी तरीके से राज्य सरकार और केंद्र सरकार पर ही निर्भर है कि वह किसको मान्य करना चाहते हैं, किसको नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि जहां एक तरफ माननीय जोधपुर हाईकोर्ट के फैसले के बावजूद प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार बीएड के फेवर में है और माननीय सुप्रीम कोर्ट तक गई है, और एक तरफ माननीय पटना हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ NIOS DElEd अभ्यर्थियों के विरोध में है और उसके विरोध में माननीय डबल बेंच में याचिका दायर करने जा रही है। इन सभी मुद्दों पर आपका क्या कुछ कहना है कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।